बक्रियां और बाग एक वक्त की बात है एक जंगल में चार बक्रियां रहती थी उनका नाम लोलू मोलू डोलू टोलू था वो चारो बक्रियां बहुत प्यारी और सुन्दर थी उन चारों में बहुत अच्छी दोस्ती थी और चारों हर काम को एक साथ किया करती थी हमेशा एक साथ रहती और हर सुबह एक साथ मैदान की हरी हरी घास को खाने जाती और स्वाद ले लेकर घास खाने का मजा लेती उसी जंगल में एक बाग रहता था जो उनकी एक तकी वज़ा से उन बक्रियों को मार नहीं पाता था पर अचानक से एक दिन वो बक्रियां एक दूसरे से लड़ने लगी और लड़ाई इतनी बढ़ गई कि वो चारों अलग-अलग होकर मैदान में घास खाने लगी अब ना वो चारों बक्रियां एक दूसरे की तरफ देखती और ना ही एक दूसरे से बातें करती